सतगुरु की ममतामयी प्यारी साध संगत जी, प्रेम से बोलिए जी धन निरंकार जी। आओ प्यारी साध संगत जी, दास आशा करता है, सतगुरु से प्रार्थना करता है कि आप खुशहाल होंगे, सतगुरु की कृपा आप पर बरस रही होगी और दया दृष्टि जय जयकार हो रही होगी और आप सत्संग सेवा सिमरन कर रहे होंगे। आओ प्यारी साध संगत जी, आज की कहानी एक बहुत ही बेहतरीन कहानी, एक कौवे और गिलहरी की कहानी। आओ प्यारी साध संगत जी, आपने कौवे गिलहरी की कहानी तो सुनी है कि एक बार एक कौवे ने और गिलहरी ने फसल जो है वो बटाई में पैदा करने का निश्चय किया कि दोनों बटाई में फसल करेंगे। तो गिलहरी कहती है कि ऐसा करें, चलो भाई खेत की नराई उराई कर लें, खेत को जुताई कर लें और जुताई के बाद में से बुआई कर लेंगे। तो वो कहता है गिलहरी चलो तुम चलो, मैं आता हूँ, हरी डाल पे बैठा हूँ, ठंडा पानी पीता हूँ, और गिलहरी तू चल मैं आता हूँ। आओ प्यारी साध संगत जी, इस तरीके से गिलहरी ने बुआई भी कर दी खेत के अंदर, निराई भी कर दी। आओ प्यारी साध संगत जी, जब निराई का बात आई तो वही कि गिलहरी तू चल मैं आता हूँ, ठंडा पानी पीता हूँ, हरी डाल पे बैठा हूँ, गिलहरी तू चल मैं आता हूँ। आओ प्यारी साध संगत जी, ये प्रक्रिया जब जब गिलहरी ने कौवे से कहा, उसने यही बहाना बना दिया और उसने रत्ती भर कार्य नहीं किया। तो प्यारी साध संगत जी, मैं ये कर लूँ मैं वो कर लूँ कहने से बनती बात नहीं, अरे जो काम समय पे अपना कर ले वो सहता समय की घात नहीं। तो प्यारी साध संगत जी, जब फसल का काटने का वक्त आया, गिलहरी बोली कौवे भाई अब तो फसल पक गई, अब तो मिल कर के ऐसा करें कि फसल को काट लें। तो उसका वही जवाब था कि गिलहरी मैं ठंडा पानी पीता हूँ, हरी डाल पे बैठा हूँ और गिलहरी तू चल मैं आता हूँ। <clears throat> आओ प्यारी साध संगत जी, गिलहरी उदास होकर के फिर चली गई कि भाई इसका तो यही बहाना है। उसने क्या करा, फसल काट ली, बंटवारे का टाइम आया तो वही वो बैठे बैठे वही बात कि तू चल मैं आता हूँ। आखिर गिलहरी ने अपनी फसल ढोकर के आधी रख ली, आधी उसकी छोड़ दी। बरसात का समय आया संत महात्माओं, और उसका जो अनाज है वो बह गया। अब वो भूख से व्याकुल परेशान, और गिलहरी अपने घर में आनंद से मौज से रह रही है। अब गिलहरी के पास आता तो गिलहरी कहती है कि तू जा ठंडा पानी पी, हरी डाल पे बैठ, अब यहाँ क्या करने के लिए आता, वहीं बैठ करके डांस कर, जा यहाँ से, मेरे पास अनाज नहीं है। तो आओ प्यारी साध संगत जी, मैं ये कर लूँ मैं वो कर लूँ कहने से बनती बात नहीं, अरे जो काम पे जो समय पे कर ले काम अपना, वो सहता समय की घात नहीं। जब ताकत थी तब हिम्मत थी, तब पाँव पसारे सोते रहे, जब सेवा करने चाहते हो पर अब ये तन देता साथ नहीं। मैं ये कर लूँ मैं वो कर लूँ कहने से बनती बात नहीं। आओ प्यारी साध संगत जी, दास का कहने का उदाहरण क्या था कौए गिलहरी का, कि यदि अब समय रहते हुए, वर्तमान समय है संत महात्माओं, हमारे लिए शुभ समय है। ईश्वर ने, सदगुरु ने बड़ी कृपा करी, निरंकार ने हमारे शरीर में ताकत दी है, जवानी है, ताकत भी है, हम सेवा भी कर सकते हैं, हम सिमरन भी कर सकते हैं, सत्संग भी कर सकते हैं। लेकिन जब ये तन देता साथ नहीं, फिर सेवा करना चाहता है, यानी अंत समय में सेवा करना चाहता है कि फिर कुछ नहीं होता शरीर से, फिर कहता अरे राम, अरे राम, अरे प्रभु तू ही निरंकार, तू ही निरंकार। आओ प्यारी साध संगत जी, अब कह रहे तन साथ नहीं देता, अब निरंकार निरंकार कर रहा। क्या खाली कहने मात्र से, खाना खाना कहने से किसी की भूख यदि जाती, आओ प्यारी साध संगत जी, तो तो पानी पानी कहने से सबकी प्यास ही मिट जाती। तो प्यारी साध संगत जी, हमें करना क्या है? हमें सतगुरु कह रहे हैं, खाली कहने मात्र से बात बनने वाली नहीं है। हमें कर्म करते रहना है। हमें कर्म करते हुए, यानी जिस प्रकार से एक कमल का फूल कीचड़ में रहता है, लेकिन कीचड़ का लेप नहीं लगता संत महात्माओं, हमें इस प्रकृति में रहना है। माया से शरीर बना है तो माया भी पदार्थों में रहना, लेकिन मन को हमें लिप्त नहीं करना है। मन को हमें दतार में ही यानी लगाए रखना है, निरंकार में ही लगाए रखना है। संतों के चरण धूलि की ओर इशारा करना है, संतों के चरणों में अपने मन को जोड़ना है। आओ प्यारी साध संगत जी, लेकिन जब कर्म की बात आए, जब सेवा की बात आए, तो बहाने मत बनाना। जब आपको मौका मिले सेवा का, तो संत महात्माओं बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेना, चाहे वो तन की सेवा हो, चाहे वो मन की सेवा हो, चाहे वो धन की सेवा हो, तीनों ही सेवा बड़ी सुखदाई होती है, बड़ी फलदायी होती हैं। तो आओ प्यारी साध संगत जी, यदि फिर हम बहाने बनाते हैं कौए के माफी, तो फिर हमारे हिस्से में कुछ आने वाला नहीं। फिर हम तरसेंगे ईश्वर के यानी कृपा को तरसेंगे, सतगुरु की रहमतों को तरसेंगे। तो प्यारी साध संगत जी, सतगुरु ने यदि हमें आपको इस काबिल बनाया है तो सेवा करें, किसी इमदाद की सेवा करें, किसी विकलांग की सेवा करें, जो परेशान है उनकी सेवा करें, अपने पड़ोसियों की सेवा करें। यानी जो हमसे यदि मांगता है प्यारी साध संगत जी, तो हम उसकी हेल्प कर सकते हैं, क्योंकि हमें सतगुरु ने समर्थवान बना दिया है कि करण करावन हार तू, अरे सब कुछ तेरे पास, अंग संग तुझको देख के और दास करे अरदास, अरे तू साहो का सहनसा, प्रभु मैं दासों का दास। आओ प्यारी साध संगत जी, करने वाला तो सब कुछ परमपिता परमात्मा है। अपने आप को हम लिप्त ना करें कि हम कर रहे हैं, हम मदद कर रहे हैं। बिना इसकी मर्जी के पत्ता तक हिलना हिल ना सके, खिले ना कोई फूल। आओ प्यारी साध संगत जी, बिना ईश्वर की कृपा के इस संसार में कुछ नहीं होता। तो हमारे यानी कहने मात्र से कुछ नहीं होने वाला, इसकी कृपा से ही सब कुछ होता है। इसकी दया दृष्टि से हमारी सांसें आ रही हैं, इसकी दया दृष्टि से हर प्रत्येक जीव जंतु इस संसार में सांस ले रहा है। जब ये चाहे सांसों का विस्तार करे, जब ये चाहे अपनी सांसों को समेट ले। तो प्यारी साध संगत जी, दास का कहने का तात्पर्य इतना ही है, कर्मशील रहते हुए भी ध्यान निरंकार में रखना है, सिमरन करना, सेवा करनी, सत्संग करनी है और सतगुरु के बताए हुए रास्ते पे हमें चलते जाना है, तो वास्तव में हमारे जीवन में कल्याण होगा। परम प्यार से कहेंगे धन्य निरंकार जी।